नमस्कार दोस्तों कायकरम एक मुलाकात में आप सभी का स्वागत है दोस्तों ये तो आप सभी जानते हैं कि हम आपकी मुलाकात करवाते हैं उन हस्तियों से उन लोगों से जिन्होंने अपने कारक्षेतर में सफलता हासिल की है जिनकी समाज को भी जरूरत है और हमें भी बहुत जरूरत है दोस्तों हमारे जीवन में चाहें जितनी भी बड़ी मुश्किलें जितनी भी बड़ी कठिनाईयां क्यों ना आ जाएं हमें अपने जीवन को जिन्दा दिली से जिना चाहिए खुशी से जीना चाहिए क्योंकि इसी का नाम है जिन्दगी इसी बात की प्रेड़ना देते हैं हमारे आज के मेहमान जो है श्री अजेबबर जी मेडिकल फिल्ड से ना होने के बावजूद इन्हों ने आम जनता की पीड़ा को समझा और भारत में इन्जेक्स नामक इन्जेक्शन को लांच किया जी हां यह वही इंजेक्शन है जिसमें ना कोई चुबन होती है ना कोई दर्द होता है अगर कुछ होता है तो वो है सिर्फ आराम तो आईए आप और हम करते हैं एक मुलाकात श्री आजेबबर जी से आजे जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है थांक यू अजे जी आप मेडिकल फिल्ड में किस तरह से आए क्योंकि आप बेसिकली यार कॉमस ग्राइच्वेट और फिर आपने टेली कम्मिनिकेशन में एंजीनिरिंग भी की है तो मेडिकल फिल्ड में आना कैसे पॉसिबल हुआ जी आपने अपनी एडिकेशन कम्लीट की 79 तो उस समय मेडिकल फिल्ड बिल्कुल नहीं फिल्ड थी और इस फिल्ड के अंदर क्याना मैं नहीं फिल्ड होने की वजह से हमारा इंटरेस्ट जनरेट हुआ और किसी ने हमें गाइड कि या कि इस इस फिल्ड फो यू और इस वजह से हमने इसको अडॉप्ट किया और आज जब हमें मतलब इस फिल्ड के अंदर और काम करने के लिए विधोशों में ब्रह्मन करना पड़ा और वहां पे नहीं नहीं टेकनीक को मतलब देख के और उनक को लाने के लिए भ्रह्मन करना पड़ा तो उस वजह से हमें मतलब इस फील्ड के अंदर और ज्यादा से ज्यादा इंटरेस्ट क्रेट होता चला गया तो आप उनका धन्यवाद करते हैं आज भी जिन्होंने आपको गाइड किया था कि आपको मेडिकल फील्ड में जाना है य लोगा है तो आजना यह पूंत को सेल करने के पीछ भारती बाजार में उताने के पीछ आपका क्या कारण है अवह पर इंस्ट्रेमें टेशन तो मेरे काफी सालों से एक्सपूजर रहा लेकिन रिसेटली वन आइवस ट्रेवलिंग बरॉट मैं वहां पर इंस्ट्रेमें टे जो कि बिना सुई के इंजेक्शन जब मैंने वो देखा तो मुझे अपनी मदर जो है मेरी मुमी है जो उनकी एक शी डाबेटिक एंड उनकी एक समस्या जो रोज उनको इंजेक्शन लेना पड़ता था सुपहर शाम उनकी एकदम से याद आई और जब मैंने देखा कि मतलब ये डिवाइस बिना सुई के इंसुलिन को आपके बॉडी के अंदर पहुंचा देता है तो मैंने सोचा कि इस से अच्छी नियामत उनके लिए कोई नहीं हो सकती जो पहला उस डिवाइस को बिना सुई के इंजेक्शन को हिंदुस्तान में लाने का जो मेरा पहली सोच थी सबसे बढ़ी बात होते हैं कि इंजेक्शन को देख के दर लगता है इतनी बड़ी सूई होती है तो आपने जब इंजेक्शन उतार, आप खुद कह रहे हैं कि बिना सुई का इंजेक्शन है, तो कितना सक्सेस्फुल आप मानते हैं इसको? किसी भी कॉंसेप्ट को किसी मार्किट में जब उतारा जाता है, तो कॉंसेप्ट की एक्सेप्टेंस के लिए डेफिनिटली इटेक्स टाइम, इस चीज़ को हम हिंदुस्तान में पहले अपने मदर की वज़े से जब मैं लेके आया, तो वेन आई साओ कि शी सो हैपी, इतनी हैं इस चीज से और फिर मैंने उन से बार-बार बात की कैसे फील कर रहे हैं वो इस इंजेक्शन को अडॉप्ट करने के बात, तो यू वोंट इमेजिन कि शी वास सो एक्साइटेड बाउट इट, पहले वो डियाबटीस को एक, शी वास बात करते थे, शी नेवर तोल्ड अपने किसी रहलेटिम को नहीं बताया था कि वो डियावटिक हैं और आज से अबल इबल तो टॉक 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 है अट इवह नेज़ जुप्टींटने विल की अपने हैं तो अगर हम इंजीक्स के ही बात करे हैं तो आपने कैसर्फ टॉक टॉक के लिए मैंने जब शुरू किया, उनके लिए लेके आया मैं डिवाइस यह बाहर से, जब उनके लेके आया और उनके जब उन्होंने इसको यूस करना शुरू किया. It was not the disease जिसकी वजय से I was more excited about this device. It was, जो उनमे confidence, जो self-confidence उनमे extra आया. That was excellent. बतो वो उसने मुझे सोचने के लिए मजबूर किया कि अगर एक आदमी 70 साल की उमर के अंदर इतना confident हो सकता है, जो कि पहले परिशान था और छुपा-छुपा सा रहता था, diabetes किसी को बताना नहीं और she was so conservative that way. और क्यों ना अगर ये एक इतने एश के बंदे के ऊपर इतना असर कर सकता है, क्यों हर हिंदुस्तानी के लिए नहीं? So, यही मेरा main जजबा इस चीज को यहां हिंदुस्तान में लाने का उतारने का यही था, कि हर आदमी को, because this is not a disease, this is a, basically जो आपके pancreas हैं, वो काम करना बंद कर देते हैं, because of these problems, eating habits, और आपका जो lifestyle, जो आप physical activities का ना होना. जब वो ऐसता ऐसता अपना insulin जो create करती हैं, बोड़ी के अंदर pancreas उसको बंद कर देते हैं, तो उसको reactivate करना is right now not possible, तो हम क्या करते हैं, उसके लिए हम या तो oral pills, doctor prescribe करते हैं, और कुछ हद तक जब diabetes कम level पे होती है, तो oral pills काम करती चली जाती है, बट एक level एक time पे ऐसा आ जाता है, कि जो diabetes का level इतना sugar level इतना high हो जाता है, तो doctor के पास दूसरी choice नहीं रहती, just to recommend to the patient direct insulin का injection लगाना, अजय जी हम injects के बार में और भी बात करेंगे, पहले एक break ले लेते हैं, दर्शकों फिलहाल वक्त हुए चोट से break का, break के बाद लाटेंगे और देखेंगे कि injects injection किस तरह काम करता है, और क्या-क्या है इसकी और भी advantages, देखते रहे एक मुलाकाद, ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर जस्वागत हैं, आप देख रहे हैं एक मुलाकाद, और हमारे आज के महमान है श्री अजय बबबर जी, अजय जी हम बात करे थे injects के बारे में, तो यह मताईए कि सच में क्या इससे कोई पैन नहीं होती है, पैन से important और भी बहुत सी चीज़े हैं, जो हमें भूलनी नहीं चाहिए, पैन से हर किसी को डर लगता है, जी, ठीक है, इंजेक्स में, because इसमें कोई सुई नहीं है, तो सबसे बड़ी जो इसमें benefit हुआ कि बिना सुई के इंजेक्शन की वजए से आपको डर नहीं लगता, जैसे आप diabetes की बात कर रहे हैं, diabetes के अंदर क्या है कि आपको अगर किसी को insulin therapy, उनके doctor अगर patient के उनको prescribe भी करते हैं, तो patient सुई के डर से उसको adopt करने से उसको हीच किचाता है, सबसे important thing यह है कि अगर doctor उसको कहता है कि सुई का डर नहीं है, अगर उसको यह recommend करता है कि injects जो कि needle free injection device है, आप आज की डेट में डरने की जूरत नहीं है, और needle free injection device आज मार्केट में आया है, यानि मरीजों के बीच में जो एक डर होता है injection का वह आपने दूर भगा दिया, पकी बात से दूर भगा दिया, और उससे दूसरा benefit यह है कि sui जब भी आपके body के अंदर जाती है, जो भी body के सामने जितने tissues और cells आते हैं वो उनको damage कर देती है, injure कर देती है, जो हमारे इस device के अंदर की sui ना होने की वजय से, जो medicine है, it is just forced inside the body, जो अंदर जाती है, it is, it goes in a conical manner, and ज्यादा area में spread कर जाती है, subcutaneous area में restrict रहती है, कि जहां पर injection पहुचना चाहिए, और इससे क्या है, कि it takes the root of the micropores of your body, जो आपकी body के अंदर micropores होते हैं, छिदर होते हैं, उन से यह अंदर से लिए जाती है, और क्योंकि इसमें tissues damage नहीं होते हैं, इंट्रसेललर स्पेस में यह ऐसे अंदर जाती है, तो इसमें किसी tissues damage ना होने के वज़ए से, dead skin create नहीं होती है, जी तो एक बार हमारे दर्शे को को injection दिखाई है, जरूर, मैं आपको सिर्फ यह बताना चाहरा हूं यहां पर, injection यह injection जो आज तक injection कहा जाता था, यह रहा injection जिसको कहा जाता है injection, मैं तो इसकी सुई देखके ही डर गई, injection का नाम लेते ही एक कम कभी सी अपने body के अंदर, हर किसी की मेरी आपकी यह किसी की भी आती है, लेकिन इसके equivalent आज जो हम कह रहे हैं, needle-free injection device, अब इसको देखिये यहां पर कोई सुई का, कोई नामो निशान नहीं, जी, बिलकुल. So, अब आप देखिये कि इससे, अगर आप किसी को कहें कि इससे injection लगा के तक हो, तो he will definitely easily without any problem, any fear he will be able to do that. But, इससे injection लगा के आपको कोई demonstration भी नहीं दे सकता. और मुझे इससा लगता है कि इसमें जबसे बड़ा फाइदा यह है कि, patient himself can use it. Yeah, that is what. The biggest advantage यह है कि, जैसे juvenile diabetic होते हैं, जो बच्चे जनम सही, एक साल, दो साल के बच्चे जो हैं, जनम सही diabetic होते हैं, कि जन्दगी injection लगाना है, एक foot, इसका मतलब यह हुआ कि, उसकी life span को अगर आप देखिये, दिन में 2-4 बार बच्चा एक injection लेता है, insulin का, उस बच्चे के लिए, सारी जन्दगी के अंदर, कम से कम 1 square inch, जो उसकी body का space है, उसके उपर कम से कम, 300-500 बार injection लगना है, एक square inch के उपर, 300-500 बार injection लगना है, आप यह देखिये कि, इसकी body जो है, का क्या होगा, जी. So needle free यहां पर यही एक चीज, ऐसी है device ऐसा है, कि it doesn't hurt, आपके tissues damage नहीं करता, little sensation has to be there, because it is not a magical device, it is a medical device, magic तो कोई नहीं कर सकता, it is a medical device, medicine just goes in with force, and without really paining much, you have a little sensation about, yes medicine has gone in, it has to be like that, otherwise आपको suspicion रहेगा, medicine गई भी है यह नहीं गई, फिर आप हमसे पूछोगे, कैसे प्रूव करो गया, medicine goes in without a pain, so I guess it's a boon to mankind. Yeah, definitely it's real great thing, if medicine can be just pushed into the body, without a needle, it's great. It is great. It's great, yeah. Ajay ji, हमे यह बताए की, how do we use it, I mean what is the procedure? Okay, it's very simple, basically we have to take a medicine from the oil, this is a oil, there is a adopter on it, we have to fill this ampule, which is a disposable one. Okay. And take the medicine out of it, take a medicine whatever he has been. Required. Required by the doctor, I mean to say whatever he has prescribed, and just put it on the device, which is a reusable device, which got a life of almost 7000 shots, which can be about 10 years of a patient. And then, just open it, and it is ready for injection, just put it on your body, and just press the trigger, medicine just goes in, in a fraction of a second, it is so fast, so quick, you don't have a feel of. Ji. So, is say, we are able to provide that confidence to the people, the children, we have cases in front of us, who are using it, and they are so happy now, they feel, they are not, need not to lie down every day, on the bed, and take injection, they are just sitting here, and just putting it themselves. Just see the relaxation, in the complete family. Chari hai. Chari hai. Chari hai. Friends, we will be right back, after this short little break, keep watching Ek Mala Kaat. Welcome back friends, after a short little break. Ajay ji, if we talk about AIDS, this is one of the main causes, that AIDS syringe also happens, so, I think it will be very useful, because when you have syringe, you will not have syringe, then it will not happen, so it will be very useful, so it will be very useful, so it will be very useful, tell us about this. AIDs, or Hepatitis B, or Hepatitis C, or Hepatitis B, or C, Infected Needle, ka, accidental pricking, to the, may be, doctor, or nurse, or any paramedics, so ek, one of the major reasons, is that, so, if there is no needle, at all, there is no chance, so accidental pricking, so accidental pricking, deadly diseases, like AIDS, and HIV, or Hepatitis, and B, or C, so, it is more secure, to get it controlled. Ji, Indian government, what do you expect from it? Indian government, we want to say, that this product, if you look at it, long run, this is more, and economical, because, if you use needles, then you need to purchase a needle destroyer, you need to purchase a needle destroyer, nobody is taking care of that, you need to compare the needle to our device, the injection costs, but for the needle destroyer, you need to purchase a machine, in every ward, in every hospital, in every hospital, you need to buy a lot of the cost, so you don't have to pay attention, in the long run, and if you don't spread infections, then your patients will decrease, and in hospitals, the patients will decrease, and if they will decrease, then government, long run, you need to reduce the expenditure, so you need to reduce the expenditure, so you need to reduce the expenditure, by the nearby metropolitan, what is in the market, what is in the market, the market, the total damage, is in the market, the maximum retail price, is 13,800, but, we have, special schemes, announced recently, for senior citizens, and even juvenile diabetic patients, who are kids, for these kids, 1,800, recently, we have launched a scheme, कि senior citizens को और juvenile diabetic patients को हम 9,800 में देंगे वेरस इसकी MRP is 13,800 रुपीस यह सिरफ इसी वजा से कि हम चाहते हैं कि लोगों तक यह पहुचे और जो senior citizens हैं जो sometimes they are neglected and even children it is a big burden to the parents we want somehow we are able to really help them we would be really great लेकिन ऐसी बात है कि गाउं और कस्बों तक नहीं पहुच पाया है अभी तक यह और वहां के लोग I think कि इतना effort भी नहीं कर पाएंगे तो उनके लिए क्या आपकी special schemes है See देखे गाउं और कस्बों तक भी यह device पहुचेगा directly और indirectly we are in touch with maybe WHO के भी touch में हम हैं or even we would like to get in touch with जो हमारे गोवर्मेंट है health departments है to at least यह इस ताइब के device से जो vaccination जो बच्चों के vaccination होते हैं जहां आप बच्चों को injection लगा रहे हैं government is doing a great job जैसे polio के लिए कर रहे हैं and for eradication of all these kind of disease TB and cancer definitely so this kind of device can reach through them तो यह बताये की और कौन कौन से बीमारियों का इलाज इससे possible है हम और कौन कौन से बीमारियों के लिए से यूज कर सकते हैं इसमें जहां पे भी subcutaneous injection की जुरत बढ़ती है there is a big category of diseases जहां पे हमें subcutaneous injection यह muscular होता है यह subcutaneous muscles से पहले और skin के बीच में जो area होता है fatty tissues होते हैं उसके अंदर जब injection देते हैं कोई भी injection किसी भी branch of medicine के अंदर अगर दिया जाता है that can be given with this आपको मैं थोड़ा सा और बता दूँ इसके वह elaborate करके it is a great advantage for dentistry itself doctor के पास जाते हुए हम उसकी सुई को देखते हुए डरते हैं dentist की सुई भी थड़ा सा लंबी होती है उसके पास जाते हुए हम इतना डरते हैं कि हमारा दांत मतलब निकलवाने तक की नोपता जाती है when we have acute pain we go to the dentist and dentist क्या करता है acute pain के अंदर आपको कभी आपका कोई इलाज नहीं करेगा he will try to give you some antibiotics और उसके साथ आपको pain killer दे दिया you go happily home and आपको recommend करेगा कि आप इसको कहना मैं तीन दिन के बाद आप आके extraction करिये या root canal या इसकी filling करवाईए कितने लोग हैं जो doctor के पास after उतकी जो pain settle down हो जाती है तो वापस जाते हैं very less number of people again उसको चडवाना नहीं चाहते sui लगाएगा और कुरेदेगा उसको and again pain will start so it is a great advantage for dentistry कि आप local anesthesia जो है बिना sui के injection local anesthesia दिया जा सकता है आपके frontal teeth का सारा इलाज बिना sui के आपके हो जाएगा और बच्चे my daughter herself got three extractions and आज भी चोथे की नोबत है तो जोगाई she is happy to go to the dentist जी यानी बहुत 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 फायदमन है आम जनता को बहुत फायदा होगा government को बहुत फायदा होगा doctors को फायदा होगा dentist को फायदा होगा thanks to you because you have brought this in Indian market if I am able to really do something for the people of my country I would be great I would be more than happy to do that that is what is my mission is to remove this pain from this humanity whatever extent up to I am able to do अजी जहां हम इसके फायदे देख रहे हैं वहाँ एक बात दिल को परिशान बार बार करती है कि इसकी cost आपको नहीं लगदा कि बहुत जादा है काम इनसान इतना effort नहीं कर पाएगा see definitely I do agree मैं आपके साथ पूरी तरह से agree करता हूँ लेकिन cost को आपको totality में देखना पड़ेगा कुछ लोग कहते हैं कि यह साब यह जो इसकी cost 9800 रुपे जो हमने patients के लिए रखी है वो इनको चुपती है यह तो आपने decision लेना है कि एक बार की चुबन या बार बार की चुबन यह जरूर एक बार की चुबन है कि आपको 9800 रुपे आपको एक बार देने पड़ेंगे लेकिन आपकी जिंदगी भर की चुबन से अगर आपको यह चटकारा दिला सकती है हमें अपने nears and dears के साथ कितना प्रेम है हमें यही आपको decision लेने में help करेगा मैं यही जाना चाहूंगे कि इसकी life कितनी है Can we use it for lifelong purpose This is a device जो की a metallic है इसको ना आपको sterilize करने की जूरत है कोई maintenance नहीं मांगता यह इसकी life जो है 7000 injections तक आप इससे अगर आप इसको ठीक से यूज करें तो आप लगा सकते हो इसका मतलब 7000 injections के बाद यह नहीं है कि device कंडम हो गया उसके बाद भी इसमें we have to make a little change and it can work for another same life So it is very economical आपका lifelong तक ही almost चलता है तो हमारे दर्श्यकों को यह बता दिजी कि अगर वो किसी कारण यह नहीं ले पा रहे हैं तो वो किस तरह contact कर सकते हैं आपसे Although हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको हिंदुस्तान के हर कोने में पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं आप मीडिया की भी हम help लेना चाहते हैं कि आप लोगों तक हमारी यह बात को पहुंचाएं इस device को पहुंचाएं लेकिन अगर कहीं पे अभी यह चीज अगर आपके chemist तक या आपके शहर में अगर नहीं पहुंची है तो आप हमारे से contact कर सकते हैं हमारा address है Digitex India 2 oblique 6 3rd Flow West Patel Naga New Delhi 8 और अगर phone पे हमें contact करना चाहें We can help you on that आप हमारा number note कर सकते हैं 011 42484234 से लेके 237 तक यह हमारे customer care के number है कभी भी आपको किसी भी जानकारी के लिए अगर किसी help की जुरुत हो तो आप हमारे तक reach कर सकते हैं चलिए आजय जी आपका बहुत बहुत धनेवाद हमारे studio माने के लिए और हमारे दर्शिकों को इस injection के बारे में जैसा कि मैंने पहले का boon to mankind वर्दान है हम सभी के लिए इसके बारे में इतनी जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धनेवाद तो दर्शिकों देखा आपने ये डाबिटीज के पेशन्स के लिए तो एक वर्दान है ही साथ ही में local anesthesia, dental anesthesia, cancer, infertility और साथ ही में cardiology में heparan injection के लिए भी इसे इस्तमाल में लाया जा सकता है तो देखा आपने एकदम चमतकार के रूप में काम करता है हमारा ये इंजेक्स तो अब एक मुलाकात में मुझे देजे इजाजत अगले एपिसोर में आपसे फिर से मिलेंगे फिर से बहुत सारी बाते करेंगे तब तक के लिए नमस्कार